हेलो बच्चा पार्टी, तो स्वागत है आपका एक फिर से एक नए लेक्चर में। और आज के लेक्चर में हम लोग पढ़ने वाले हैं भैया क्लास ट्वेल्थ एनसीईआरटी मैथमेटिक्स की Exercise 5.5। आज का लेक्चर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि आज हम लोग पढ़ेंगे लॉग की प्रॉपर्टीज। इस एक्सरसाइज में लॉग पर डिपेंड है सारे के सारे क्वेश्चंस। तो सबसे पहले हम लोग लॉग की प्रॉपर्टीज पढ़ेंगे, सारे कॉन्सेप्ट समझेंगे, उसके बाद में क्वेश्चंस को लेकर के हम लोग सॉल्व करेंगे। हो सकता है कि आज की क्लास में ये पूरी एक्सरसाइज फिनिश ना हो पाए, लेकिन जितने ज़्यादा क्वेश्चन हम कर पाएंगे अपने समय के भीतर उतना करने का प्रयास करेंगे, आपको बोर भी नहीं करेंगे। जल्दी से इस क्लास को शुरू करते हैं, लेकिन एक बात ज़रूर कहेंगे कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भैया करिए और करवाइए। करवाने का मतलब है कि इस वीडियो को शेयर ज़रूर करना और उनसे भी कहिए कि भैया आइए, यहाँ पर आप अच्छे से मैथ पढ़ सकते हैं। लाइक कर देना, शेयर कर देना और प्यारा सा कमेंट ज़रूर छोड़ना, क्योंकि आपके कमेंट से हमें मिलता है मोटिवेशन और हम आते हैं आपके सामने इसी प्रकार से पढ़ाने के लिए। ठीक है, तो चालू करते हैं आपकी क्लास। ठीक है, चालू करते हैं आज की class. Okay okay now question number one की बात करते हैं। अच्छा यार, अभी तो कॉन्सेप्ट समझना है, ऐसे कैसे क्वेश्चन एक बार लिख के मैं दिखाता हूं भैया। क्वेश्चन कुछ इस प्रकार के हैं, जरा देखो, देखो भाई, देखो y equal to cos x into में cos 2x into में cos 3x। आप चाहें तो जितने अभी तक कॉन्सेप्ट हम लोगों ने पढ़े हैं उन्हीं कॉन्सेप्ट से भी इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, चाहें अगर तो। ठीक है, चाहो तो इसको फर्स्ट मान लें, इसको सेकंड मान लें, फर्स्ट और सेकंड प्रोडक्ट रूल इस्तेमाल करें फिर भी हो जाएगा, क्वेश्चन तो सॉल्व हो जाएगा, बट बट आएगा, बट दिक्कत होगी, बहुत प्रॉब्लम्स होंगी, बड़ा जाएगा क्वेश्चंस, कैलकुलेशन में दिक्कत होने वाली है। तो ऐसे ऐसे क्वेश्चंस में दिए हैं कि अगर पुराने वाले कॉन्सेप्ट से आप करोगे तो आपको देखने में डर लगेगा यार कैसे करेंगे। ठीक है, इसलिए यहां पर एक टूल का इस्तेमाल करेंगे जो हमारे क्वेश्चन को बनाएगा बहुत सरल, जिसे बोलते हैं लॉग। अब लॉग की क्या प्रॉपर्टीज होती हैं और उनकी प्रॉपर्टीज का इस्तेमाल करके भैया हम लोग सिंपल सिंपल मतलब कठिन कठिन क्वेश्चंस को सिंपल तरीके से सॉल्व कर पाएंगे। अब देखते हैं सबसे पहले लॉग के बारे में। ठीक है, मिटाते हैं ये क्वेश्चन। सबसे पहले भैया लॉग समझते हैं, लॉगरिथम फंक्शन बड़ा खतरनाक है यार। एक फंक्शन होता है लॉगरिथम फंक्शन, इसके बारे में नहीं बताएंगे, इसकी प्रॉपर्टीज हम बताते हैं और झंझट छोड़ते हैं सब। ठीक है, ध्यान से देखिए, जो हमें ज़रूरत है उसको पकड़ते हैं भैया। अगर लॉग में लॉग में जो बेसिक फंक्शन है जैसे x है, x के ऊपर कोई भी घात लगी है, जैसे जितनी भी घात लगी हो नहीं मतलब है, ठीक है, तो इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं, ये घात में जो भी होगा वो नीचे आ सकता है, शुरुआत में n नीचे ले आएंगे और इसको लॉग ऑफ x लिख देंगे।
क्या समझे, क्या समझे? जैसे जैसे मैंने बोला log sin x की पावर cos x, ऐसे लिख दिया यार। तो देखो भाई यहां पर देखो log ये x और इसकी घात में जो भी है, sin x की घात में जो x होता है, x की जगह इसकी घात में जो भी है वो नीचे आ सकता है। इसको हम लिख सकते हैं cos x नीचे लाए log sin x। ये यार इसकी प्रॉपर्टी है log की, ठीक है, ये याद रखिए आप, क्या ये याद रखिए। तो ये याद रखेंगे क्या, बहुत इजी है, मैं लिख देता हूं अलग से इस प्रॉपर्टी को। प्रॉपर्टीज किसकी, लॉग की। पहली प्रॉपर्टी भैया बहुत इंपॉर्टेंट, लॉग m की घात में अगर n है, वही x की जगह पर मैंने m लिख दिया है, तो जो भी घात में होगा वो पहले लिख देंगे और m अपनी जगह पर रहेगा, ठीक। पहली प्रॉपर्टी हो गई भैया। दूसरी प्रॉपर्टी सुनो, सुनो क्या है, लॉग m गुणे में n, मतलब दो फंक्शन अगर गुणे में है लॉग में, ठीक है, तो आप इसको कैसे करते हैं, इसको हम लिख सकते हैं लॉग m अलग और प्लस लगा करके लॉग n अलग। क्या बात है, ठीक है। इस प्रॉपर्टी का इस्तेमाल हम लोग करेंगे और ये बहुत इजी बना देंगे हमारे क्वेश्चंस को। और देखिए भैया, अगर कहीं पर लॉग m के अपान में n हुआ तब यहां पर क्या करते हैं, लॉग m लिखिए, अपान में अगर है तो बीच में माइनस लगाइए और लॉग n लिखिए। अब समझो भैया, गुणे में है तो अलग अलग होगा, प्लस में हो जाएगा, भाग में है तो अलग अलग होगा, माइनस में हो जाएगा, पावर में है तो पावर नीचे आ जाएगी। बस अगर इतनी प्रॉपर्टी पता है तो कोई टेंशन नहीं लेने का, ओके, बहुत आसानी से। एक मैं और बात बता देता हूं यार, लॉग ई का वैल्यू वन होता है, या याद कर लेना, मतलब यहाँ पर जो कहीं पर कोई वो नहीं लिखा होता ना बेस, तो वो बेस ई ही होता है। तो लॉग ई की पावर ई, मतलब सॉरी ई बेस ई का मतलब वन ही होता है, ठीक है, don't worry. तो लॉग ई केवल लिखा है, फिर भी हम उसका वैल्यू क्या लिखेंगे, वन लिखेंगे, ओके। तो ये आदतें बना लो भैया, ये आदतें बना लो, ठीक है। और सारे पीछे वाले कॉन्सेप्ट तो आपको पता ही होना चाहिए यार थोड़ा बहुत, ठीक है। चलो पिछले वीडियोस नहीं देखे हैं तो आई इसका स्क्रीनशॉट ले लिया, हम मिटा दिया, एक ले लिया होगा यार, ठीक है। अगर पिछले वाले वीडियोस नहीं देखे हैं तो आप जाइए डिस्क्रिप्शन में playlist का लिंक दिया है, क्लिक करिए, वीडियोस खुलेंगे, उनको देखिए यार आप, ठीक है। चलो देखते हैं, पहला क्वेश्चन उठाते हैं और, और इसी प्रॉपर्टीज का इस्तेमाल करके हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। ध्यान से देखिए, पहला क्वेश्चन है y equal to कॉस एक्स इंटू में कॉस टू एक्स इंटू में कॉस थ्री एक्स, ठीक है। और इसका इस्तेमाल अब ध्यान से देखो भैया, y बराबर इतना इतना इतना, देखो इंटू में दिए हैं सब, इंटू में इंटू में इंटू में, भाग में भाग में दिए हो, इंटू में दिए हो, तो ऐसी कंडीशन क्या करना है, लॉग ले लीजिए आप और इनको आप हर फंक्शन को अलग अलग कर लोगे, फिर आसानी से कर पाओगे, क्योंकि हमें मालूम है इंटू वाले हैं या भाग वाले हैं, इनको अलग अलग लॉग में कर देंगे, फिर आसानी से उन फंक्शन का Avakalan कर लेंगे। जैसे ध्यान से देखो क्या करोगे, यहाँ पर क्या करते हैं, देखो एक ही तरफ नहीं लेना, दोनों पक्षों में लॉग लेंगे फिर तो, ठीक है। तो क्या करेंगे, दोनों पक्षों में लॉग लेने पर taking log in both sides, लिख दें क्या, टेकिंग लॉग, अरे लिख देते यार, ठीक है, क्या taking log in both side, both sides. देखो अब ये लेते हैं, लॉग लीजिए इधर भी इधर भी, कैसे, मतलब इधर y है तो इसको लिखो लॉग y, इधर ये है तो इसको लिखो लॉग ये, अरे ये मतलब यार ये पूरा cos x cos two x cos three x, कोई दिक्कत क्या, दोनों पक्षों में लिया लॉग, ओके। अब आपको क्या करना है, बस वही प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करना है भैया, लॉग इनटू में जितने भी हैं इनको तोड़ते अलग अलग प्लस में करते लिखते चले जाइए। अभी मैंने बताया है आपको, मतलब इसको आप लिख सकते हो log cos x plus log cos two x plus log cos three x. ये प्रॉपर्टी लॉग की कितना इजी कर दिया क्वेश्चन को, आप देखो कितना आसानी से कर पाओगे भैया। अब करो Avakalan, क्या करोगे, लॉग y का लॉग x का one upon x, log y का वन अपान वाई, क्या वन अपान वाई, लेकिन y वाले में हमने बताया था dy by D x होता ही है, होता ही है, तो हो गया, ठीक है, dy by d x. Log cos x का Avakalan, लॉग कॉस एक्स का भैया, लॉग कॉस एक्स का ध्यान से देखो, लॉग एक्स का क्या होता है वन अपान एक्स, तो कर दिया one upon x, chain rule इस्तेमाल कर रहे हैं। लॉग एक्स ये पूरा एक्स है, अरे देखो यार ये पूरा एक्स है, लॉग एक्स का वन अपान एक्स, लेकिन एक्स का दोबारा कॉस एक्स का दोबारा तो हो जाएगा माइनस का साइन एक्स, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। आगे बढ़िए, cos log two log x, ये पूरा एक्स माना, ठीक है, तो लॉग एक्स का one upon x cos two x. अब कॉस टू एक्स का करिए आप भैया, कॉस टू एक्स का माइनस साइन टू एक्स, इतना हो गया, आगे नहीं होगा, होगा भैया ये टू एक्स है यार, एक्स की जगह पर टू एक्स था तो टू एक्स का दोबारा होगा तो टू हो जाएगा, एक्स का तो वन हो जाएगा, टू हो जाएगा, केवल टू एक्स का केवल टू, यहाँ पर केवल एक्स था तो एक्स का वन होना था तो कोई टेंशन नहीं है, यहाँ पर टू एक्स है तो इंटू में टू भी आएगा। यहाँ पे देखिए लॉग एक्स का वन अपान एक्स और कॉस एक्स का दोबारा करिए माइनस का sine three x, cos three x का दोबारा माइनस का साइन थ्री एक्स और थ्री एक्स का दोबारा तो थ्री, ठीक है। तो इसको हम लिख सकते हैं, लिख सकते भैया dy by D x निकालना है तो y को उधर कर देना आप, ठीक है। तो dy by d x equal to y उधर जाएगा तो y और ब्रैकेट में क्या लिखेंगे माइनस साइन एक्स बटे कॉस एक्स, क्या लिख सकते हो यार, एक ही में लिख दें, कोई दिक्कत तो नहीं है। साइन एक्स बटे में कॉस एक्स क्या बन जाएगा, tan x, okay sorry हाँ टेन एक्स, टेन एक्स नहीं, माइनस लगाओ, माइनस लगाओ, टू लिखो, टू लिखो, साइन टू एक्स बटे cos two x, tan two x, tan two x, okay minus लगाओ, three three, sine three x बटे tan three x, sine cos three x, तो ये भी हो जाएगा टेन थ्री एक्स, ओके। ऐसे आप लिख सकते हैं, या तो आप वैसे ही लिखते हैं, एलसीएम ले लेते फिर भी आप यार हर तरीके से आप कर सकते हो। y का वैल्यू रख दो भाई, d y by d x equal to y का वैल्यू क्या, ये ये वाला वैल्यू इस y की जगह पर रख दो आके, वो धागे log x cos three two x cos three x, bracket में माइनस, यार माइनस ये वाला छोड़ दिया था, माइनस का टेन एक्स माइनस का टू टेन टू एक्स माइनस का थ्री टेन थ्री एक्स। अच्छा आपकी मर्जी ये थी यार कि आप नीचे इसको ऐसे ही रखते, एलसीएम ले लेते और इधर उधर करके, और उसके बाद में वा, ये वाले के साथ में नीचे जो एलसीएम आता वो कैंसिल आउट हो जाता और दूसरे तरीके से भी आंसर आ सकता था। आपकी मर्जी, आप कैसा करना चाहते हैं। मुझे ऐसा अच्छा लगा मैंने ऐसे कर दिया, कोई बात नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, नोट कर लो, कोई आंसर गलत नहीं करेगा। माइनस कॉमन लेना चाहते हो तो माइनस यहाँ पे लगा देना, सब अंदर प्लस कर देना, वो भी चलेगा, ठीक है। तो ये आप देख पा रहे हो यार, दूसरे की कैप दूसरे में लगा रहे हो, ठीक है। तो ये आप देख पा रहे हो, अभी पहला क्वेश्चन है लॉग का, तो आपको थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है, लेकिन आप दो तीन क्वेश्चन लगाइए तो यार सही, तब तो आपको समझ पाएंगे सिस्टम क्या है, ठीक है। ये यहाँ पर y जो आता है, इधर से y आता है, उस y का वैल्यू वो दोबारा वहाँ पर लिखना पड़ता है, याद रखिए, ठीक है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर टू लेते हैं, फिर देखते हैं आगे धीरे धीरे सब समझेंगे, ठीक है। ओके क्वेश्चन नंबर टू, यार पसीना बहुत आ रहा है और समझ लो, ठीक है, क्या करना है आपको समझ लो। चलो क्वेश्चन नंबर टू, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, एग्जाम में आया हुआ है, कई बार आया है यार, ठीक है। इसलिए देखो x minus one x minus two अपान में कुछ दिया है, हाँ x minus three x minus four x minus five, इतना कुछ दिया है यार, ठीक है। अब क्या करोगे, इसका Avakalan करना है। अब देखो अगर आपने लॉग ना पढ़ा होता तो ये देख करके डर जाओगे, भैया यार ये यार कैसे करेंगे, इसमें प्रोडक्ट रूल लगाएं या चेन रूल लगाएं, या फिर ऐसे करें रूट एक्स का रूट एक्स का one upon two root x, तो one upon two root x ये पे ये लिखते, फिर इसमें प्रोडक्ट क्या है यार कैसे करते हैं, वो समझ में नहीं आया। तो यहाँ पर लॉग कितना इजी कर देगा इस क्वेश्चन को, ध्यान से देखना, taking log in both sides, यार लिख लेना, मैं इससे कर रहा हूँ, ठीक है, नहीं लिखूंगा नहीं मैं, ठीक है, लिख लेना आप। यहाँ पर लेते हैं लॉग y इक्वल टू, इसको क्या लिखेंगे लॉग, अच्छा ये रूट को घात में एक बटे दो लिखा जा सकता है तो हम घात में पहुंचा देते हैं, ठीक है। X minus one x minus two अपान में x minus three, x minus four, x minus five की पावर एक बटे दो। रूट का मतलब है power one by two. Okay, तो हमने बताया लॉग ये पूरा x घात में जो भी होता है लॉग में, लॉग m की पावर n जो भी घात में होता है वो नीचे आ जाता है शुरुआत में, तो यही हम कर लेते हैं यार। तो ये आ जाएगा एक बटे दो नीचे। अब लॉग बचा आपके पास क्या, x minus one, x minus two, x minus three, x minus four, x minus five, ये बचा भाई, बचा कि नहीं। अब देखो ऊपर है नीचे है, तो ऊपर नीचे वाले को अलग अलग कैसे करते थे, लॉग m बटे n बराबर लॉग m माइनस में लॉग n, तो वही करेंगे भाई यहाँ पर। ध्यान से देखो, सबको अलग अलग तोड़ करके रख देंगे भैया, लॉग यही तो कर रहा है हमारे साथ। ध्यान से देखो, तोड़ करके रख देंगे, log x minus one, log x minus two, ठीक है, इसको ऐसे लिखा, माइनस लगा करके नीचे वाला log x minus three, okay, x minus four, x minus five, ठीक है। तो ये इसने तोड़ करके रख दिया हर अंश को। अब आप क्या करोगे, अब इसको भी तोड़ना है, इनको भी तोड़ना है, तो तोड़िए आप, ठीक है। Log y equal to one by two, ठीक है, क्या लिखोगे, log x minus one plus में, भाई इंटू में होते हैं वो प्लस में जाते हैं, x minus two लिख दिया, minus log x minus three plus में, अब यह प्लस और ये बाहर माइनस है तो ये माइनस ही आ जाएगा यहाँ पे, समझ पा रहे हो ना, बाहर माइनस है तो ये प्लस वाले अंदर तो सब प्लस टूटेंगे, लेकिन ये बाहर से माइनस जाएगा सबको माइनस कर देगा, तो माइनस में ही लिख देते हैं, कहाँ पर ब्रैकेट ब्रैकेट लगाते घूमेंगे, x minus फोर और माइनस का ही बन जाएगा जाके x minus five. Okay, इतना समझ गए, इतना समझ गए। अब आगे बढ़िए, अब Avakalan कर दो, सब अलग अलग हो गया, अब Avakalan बस खत्म कहानी, ठीक है। नीचे दिख रहा है क्या भाई, ना दिखे तो यार समझ लेना थोड़ा, क्योंकि जगह कम है, फिर कैसे करेंगे भैया। लॉग देखो यार, लॉग वाई का क्या हो जाएगा बताओ आप, वन अपान वाई होगा, one upon y d y by d x, okay, one by two लिखिए। लॉग एक्स प्लस वन का क्या हो जाएगा, one upon x minus one, x plus one नहीं है, एक्स माइनस वन है, ठीक है, लेकिन एक्स माइनस वन का दोबारा करना पड़ेगा, मैंने बताया ना एक्स माइनस वन का दोबारा होगा क्योंकि इसने एक्स की जगह ली है, तो एक्स का भैया वन हो जाएगा, वन का जीरो हो जाएगा, तो वन से इसमें साथ गुणा में गुणा करना कोई फायदा नहीं है यार, वन का वन ही रहेगा, कोई दिक्कत नहीं। इसी प्रकार यहाँ पर लॉग एक्स का वन अपान एक्स होता है तो एक्स माइनस टू कर देंगे, लेकिन एक्स माइनस टू का दोबारा करोगे तो एक्स का वन हो जाएगा और टू का जीरो हो जाएगा, कोई मतलब नहीं है यार इनका दोबारा करने से, कोई मतलब पहुंच रहा है कुछ समझो। यहाँ पर क्या हो जाएगा, one upon x minus three और एक्स माइनस थ्री का दोबारा करोगे तो एक्स का वन और माइनस थ्री का तो जीरो हो जाएगा, ठीक है, माइनस में लॉग एक्स माइनस फोर का क्या हो जाएगा, one upon x minus four और एक्स का दोबारा, ठीक है, one upon x minus five बात समझ गए ना पूरी है, ठीक है। अब भैया y को उधर कर दो तो ये क्या बनेगा, मैं इधर लिख रहा हूँ, ठीक है, dy बटे डी एक्स बराबर में y बटे में दो, भैया एक बटे दो था, y उधर जाएगा ऊपर जाएगा, y बटे दो, और ब्रैकेट में लिख देंगे, देखते रहना, one upon x minus one plus one upon x minus two, और यहाँ से माइनस शुरू है, अरे यार minus one upon x minus three, one upon x minus four, minus one upon x minus five. भाषा सुन रहे हो ना, पूरी बात, पूरी बात सुनिए। Y का मान ये वाला उठा के रख, रखना पड़ेगा आपको, रखना पड़ेगा, ठीक है। तो क्या लिखोगे भाई, उत्तर d y by d x equal to one by two ऐसे लिख दो, ये y का वैल्यू ये रख दो पूरा, ओहो, x minus one x minus two upon में x minus three x minus four x minus five, ठीक है। तो ये तो हो गया। अब आगे ये पूरा ऐसे ही नोट कर दो, one upon x minus one, one upon x minus two, minus का one upon x minus three, minus का one upon x minus four और माइनस का one upon x minus five, ठीक है। तो भैया ये हमारा हो गया आंसर, आप मिला लीजिए, ठीक है। देखो छोटा सा क्वेश्चन, आंसर इतना बड़ा होता है यार, होता है। Avakalan में ऐसे ऐसे बहुत क्वेश्चंस आते हैं जिसमें क्वेश्चन तो बहुत छोटे, लेकिन गर्मी यार बहुत तेज है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू हो गया, बढ़िया है, अच्छा है, कॉन्सेप्ट समझ गए, कॉन्सेप्ट समझ गए। आगे बढ़ते हैं, ले लिया स्क्रीनशॉट, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अपने आप भैया एक बार ज़रूर करिएगा, मैंने बताया है, हर वीडियो में बताता हूँ कि भैया जब आप देखते हैं आपको लगता है मेरे को समझ को सबको समझ में आ रहा है, लेकिन जब आप करने बैठेंगे ना, असलियत तो तभी पता चलती है कितना आता है आपको, ठीक है। तो अपने आप जरूर करना है। चलो question number three, chapter chapter क्या यार, सॉरी क्वेश्चन नंबर थ्री, हाँ question number three, y equal to क्या दिया गया है, y equal to दिया है log x की पावर कितनी है, cos x, log x की power cos x। Book, pen, copy, ये तीन चीजें आपके पास होनी चाहिए जब आप पढ़ने बैठे, ठीक है। करते हैं इसका भी Avakalan करते हैं यार, पहले log ले लेते हैं, ये घात नीचे आ जाएगी, log ले लेते हैं, घात नीचे आ जाएगी। आप आप चाहो तो यहाँ पर आ, वो क्या कर सकते हैं यार, चेन रूल का इस्तेमाल कर सकते हैं, बट नहीं करेंगे हम, ऐसे ले लेंगे, ठीक है। देखो भैया log y बराबर, अच्छा अब ये घात जो है नीचे आ जाती है तो डायरेक्ट लिख लें यार, क्या घात नीचे आ जाएगी log जब लेंगे, cos x लिख देंगे, और अब लिख देते हैं log log x. नहीं समझे क्या? यहाँ पर लॉग लगाएंगे एक एक्स्ट्रा, लॉग वाई लॉग, ये वाला कॉस नीचे आ जाएगा, लॉग लॉग एक्स हो जाएगा। समझ पाए? समझ पाए? समझ गए होंगे मेरे ख्याल से। अब आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर भैया आप क्या करोगे यार, अब ये अलग अलग थोड़ी कर सकते हैं, ये लॉग और ये तो एक ही है, तो इसमें क्या अलग अलग करोगे, और ये तो कॉस है, ये अलग अलग है। तो अब यहाँ पर चेन प्रोडक्ट रूल लगाना होगा, ये फर्स्ट है, ये सेकंड है, मतलब ये यू है, वी है, जैसे भी समझो। One upon y d y by d x, ये हो गया लॉग वाई का भैया। यहाँ पर फर्स्ट का Avakalan के कॉस एक्स का करिए, कॉस एक्स का क्या होता है, कॉस एक्स का होता है माइनस साइन एक्स, पहले का कर दिया, दूसरे को चुपचाप ऐसे नोट कर दो, चुपचाप ऐसे नोट कर दो, ठीक है, प्लस लगाइए। अब की बार दूसरे का करिए, लॉग लॉग एक्स का करिए, तो अब ध्यान से देखो, इसका करते समय भैया चेन रूल लगाना पड़ेगा। लॉग लॉग एक्स का जब करोगे तो लॉग और इसको आप एक्स मानोगे, लॉग एक्स का one upon x, one upon x, log x का लॉग लॉग एक्स का वन अपान एक्स हो गया, लेकिन लॉग एक्स को तुमने क्या माना था, एक्स, इसलिए लॉग एक्स का दोबारा होगा तो वन अपान एक्स उसका हो गया। समझो, फर्स्ट इंटू सेकंड को ऐसे लिख दिया, सेकंड का Avakalan किया तो लॉग लॉग एक्स का वन अपान लॉग एक्स तो हुआ एक बार, लेकिन लॉग एक्स का दोबारा वन अपान एक्स, और इंटू में फर्स्ट को ऐसे लिख दो। अरे यार समझो ना, फर्स्ट का Avakalan किया, सेकंड को ऐसे लिखा, सेकंड का Avakalan किया, फर्स्ट को ऐसे लिखा, बस हो गया उत्तर। उत्तर भैया क्या लिखोगे, वो प्लस का है तो चाहो ऐसे लिख दो यार, minus sine x log log x, ठीक है ना। ऊपर ऊपर क्या क्या ऊपर है केवल कॉस एक्स, नीचे यार नीचे क्या इसके बटे में थोड़ी है, इसके बटे में केवल प्लस लगाओ, ठीक है, क्या है एक्स लॉग एक्स, बस ये हमारा आंसर है, टेंशन नहीं लेना, आंसर आ चुका है, ठीक है। तो ये भैया इस तरह से हमने कर लिया, ये भी क्वेश्चन खत्म, क्वेश्चन नंबर थ्री हो गया। क्वेश्चन नंबर फोर की ओर बढ़ते हैं। देखो कैलकुलेशन में हो सकता है हमसे कभी कभी गलतियां हो जाएं, तो आप अपने हिसाब से संभाल लेना यार, मेरा दिमाग इधर उधर थोड़ा बहुत रहता है, इधर उधर का मतलब है यार कैलकुलेशन में सबसे गलतियां हो जाती हैं, इंसान है, इंसानों से गलतियां नहीं होगी तो वो भगवान बन जाएगा यार, ठीक है। तो गलतियां होना तो स्वाभाविक है इंसानों से, लेकिन कोई बात नहीं है, जितनी कम मैं कर पाऊँ उतना अच्छा है, ठीक है। गलतियां तो होती ही हैं, लेकिन कम करने का प्रयास करिए। ध्यान से, y is equal to x की पावर x माइनस में टू की पावर साइन x। अच्छा, ऐसा मैंने कोई फार्मूला नहीं बताया कि log x माइनस वाई हो तो आप इसको अलग अलग नहीं लिख सकते। log x minus log y आप सोचो लिख दो, पाप लगेगा आपको। इसके लिए कोई फार्मूला नहीं अलग अलग करने के लिए। आप इसमें ऐसे log अलग अलग नहीं कर सकते, x माइनस वाई है तो कर दो, नहीं, नहीं होगा, नहीं होगा। अब क्या करोगे इसमें भाई, इसमें दो फंक्शन अलग अलग हो गए यार। अभी तक देखो सब गुणे में थे या भाग में थे, अब ये दो फंक्शन प्लस या माइनस से ऐड होंगे जब, तब आप क्या करेंगे, तब आपको अलग अलग दो फंक्शन मानने पड़ेंगे, अलग अलग दोनों में लॉग बनाना पड़ेगा, लगाना पड़ेगा, बाद में दोनों को ऐड कर देना होगा। ध्यान से देखो कैसे, ध्यान से देखो, हाँ देखो ये y है, इसको हम एक फंक्शन मान लेते हैं अलग y1, ये मान लिया y1 है हमारा, और इसको हम मान लेते हैं y2, ठीक है। जब इसका हम Avakalan करेंगे dy बटे dx, तो यहाँ पर हो जाएगा dy1 बटे dx और यहाँ पर हो जाएगा dy2 बटे dx। ये हमारा है, मतलब अगर dy बटे dx निकालना है तो dy1 बटे dx निकालिए, dy2 बटे dx निकालिए, यहाँ पर रख दो आके निकल आएगा dy बटे dx। समझो फंडा, समझो यार, फंडा समझो। और आगे क्वेश्चंस ऐसे हैं, कई क्वेश्चंस हैं, अभी हम लोग समझ जाएंगे। पहला क्वेश्चन अगर समझ में ना आए तो टेंशन नहीं लेना, लेकिन समझ में आएगा यार, समझो तो ध्यान लगा के समझो, इधर उधर नहीं। कोई बुला रहा है क्या, इधर सुनो, मेरी बात सुनो यार तुम, ठीक है, ध्यान से देखो क्या करोगे भैया। y1 क्या है, देखो y1 क्या है आपके पास, y1 का मतलब है x की पावर x। इसमें आप अलग लॉग लीजिए और Avakalan करिए, dy1 बटे dx निकालिए, ये चीज निकाल लीजिए यहाँ से। कैसे लॉग लीजिए आप, लॉग y1 बराबर में लॉग लोगे तो x नीचे आ जाएगा और इंटू में लॉग x होगा, ठीक है। अब करो भाई Avakalan करो, इसमें भैया फर्स्ट सेकंड लगेगा, वही प्रोडक्ट रूल लगेगा। लॉग y का होता है वन अपान वाई, वाई नहीं है y1 है, इंटू में dy1 बटे dx बराबर में, इसमें फर्स्ट का किया भैया x का किया वन, लॉग x को ऐसे ही नोट कर दिया, प्लस लॉग x का किया वन अपान एक्स, एक्स को ऐसे ही नोट कर दिया, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। y1 उधर कर दो, सो dy1 बटे dx equal to y one आएगा इधर और इंटू में बचेगा लॉग x और प्लस ये एक्स एस खत्म वन, बात सही है। वन प्लस लॉग एक्स लिखो या लॉग एक्स प्लस वन लिखो, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। अब नहीं y1 का वैल्यू रख दो यार, dy1 बटे डी एक्स बराबर में y1 की जगह पर x की पावर x, x की पावर x इंटू में वन प्लस लॉग एक्स, ये हो गया। अभी उत्तर थोड़ी है, ये dy1 बटे डी एक्स इसकी जगह पर रखेंगे आके। अब dy2 बटे डी एक्स निकालो दूसरे वाले से, क्या है भैया y2 क्या है आप बताइए, y2 क्या है, y2 की जगह पर है टू की पावर लॉग, सॉरी टू की पावर साइन एक्स, टू की पावर साइन एक्स भैया, साइन एक्स, ठीक है। तो अब आप क्या करोगे, क्या करोगे बताओ, दोनों पक्षों में लॉग लो, घात में अगर एक्स एक्स है तो लॉग ले लो, नीचे उतर आएगा y2 बराबर में साइन एक्स नीचे आएगा, आएगा कि नहीं आएगा, हाँ साइन एक्स नीचे आएगा और क्या बचेगा, लॉग में टू बचेगा बस। अब Avakalan करो, लॉग y का one upon y d y बटे डी एक्स, बस टू लगाते रहना y के साथ में, ठीक है। इसमें भी फर्स्ट सेकंड, अरे फर्स्ट सेकंड कहाँ है यार, इसमें दो फंक्शन ही कहाँ है, देखो इसमें x तो है नहीं, केवल x, इसमें x है, ये तो कांस्टेंट फंक्शन है और कांस्टेंट फंक्शन का Avakalan करना ही नहीं होता जब उसके साथ में x होता है, तो लॉग टू तो ऐसे ही रख लो, ये तो कांस्टेंट है, ठीक है। साइन एक्स का कर दो कॉस एक्स, हो गया।
नहीं समझे? यहाँ पर अगर x होता तो इसको फर्स्ट इसको सेकंड मानते, प्रोडक्ट रूल लगाते, ठीक है, क्योंकि दो फंक्शन ये होते। लेकिन जब इसमें x है ही नहीं तो ये तो कांस्टेंट फंक्शन है, उसको ऐसे ही नोट कर लो। जैसे हम टू एक्स स्क्वायर का जब करते हैं, टू एक्स का करते हैं जैसे, तो जैसे टू साइन एक्स का कर रहे हैं यार, एग्जाम्पल समझो यार, टू साइन एक्स का कर रहे हो तो टू टू साइन एक्स में हम क्या टू का Avakalan करते हैं? नहीं, केवल साइन एक्स का टू ऐसे लिख देते हैं और साइन एक्स का कॉस एक्स कर देते हैं, यही तो करते हैं। तो इसी प्रकार जब कांस्टेंट फंक्शन को ऐसे रख लेते हैं और एक्स वाले का कर लेते हैं, तो लॉग टू तो ये कांस्टेंट फंक्शन हो गया, इसमें एक्स है ही नहीं, तो लॉग टू कांस्टेंट फंक्शन है, कांस्टेंट ऐसे लिख दिया और साइन एक्स का कर दिया कॉस एक्स, हो गया। वाई टू को उधर कर दो भाई, डी वाई टू बटे डी एक्स बराबर में वाई टू उधर कर देंगे, वाई टू का वैल्यू रख देंगे टू की पावर साइन एक्स, ठीक है, और इंटू में रहेगा भैया कॉस एक्स लॉग टू, ठीक है, इतना हो गया, इतना हो गया। अब आप क्या करोगे, बस Avakalan करना था, डी वाई बटे डी एक्स इक्वल टू क्या, डी वाई वन बटे डी एक्स का वैल्यू रख दो, एक्स की power x one plus log x, okay, minus लगाओ, डी वाई टू बटे डी एक्स क्या है, इसको लिख दो, लॉग टू पहले लिख दो या बाद में, चाहे जिधर लिख दो यार, टू की power sine x cos x into में लॉग टू, बस हो गया काम खत्म, उत्तर आ गया। है आसान है, आसान है, ठीक है, आसान है। संदीप माहेश्वरी बोलते हैं आसान है, संदीप माहेश्वरी सर देखे हो ना उनको यार, इतना गजब का बंदा है। चलो ठीक है, तो भैया सब कुछ आसान है, आगे बढ़ें। क्वेश्चन नंबर फोर हो चुका है, क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर हम बढ़ेंगे, ठीक है। इसी तरह से लगाएंगे, जब भी दो फंक्शन प्लस या माइनस में ऐड हो तो उनको y1 y2 मान करके दोनों का अलग अलग करिए, बाद में दोनों को जोड़ना है तो जोड़ो, घटाना हो तो घटा दो, जैसा उसमें दिया हो वैसा कर दो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव भैया, question number five, y equal to क्या दिया बताओ, x plus three, x plus three का स्क्वायर इंटू में x प्लस फोर का, यार क्या है यार, क्यूब है, ठीक है, और इंटू में x प्लस फाइव की पावर फोर, ठीक है, इतना सब कुछ दिया है, बस Avakalan करना है इसका। हम लोग क्या करेंगे, इंटू में है सब, इंटू में है तो लॉग ले लें, अलग अलग कर सकते कर देंगे, करो भाई लॉग y इक्वल टू, देखो अलग अलग कर रहे हैं हम साथ में, अब कहाँ लिखेंगे फिर अलग अलग, ऐसे कर देते हैं, लॉग x प्लस थ्री का स्क्वायर प्लस में कर देते हैं अलग, लॉग में x प्लस फोर का क्यूब, मैंने लिखा नहीं डायरेक्ट लॉग में इतना और फिर बाद में अलग अलग करें, तो एक लाइन बचा लिया यार, हम लोग समझदार बच्चे हैं तो बचा सकते हैं। ओके इतना हो गया, अब कर दो भाई लॉग y का one upon y d y बटे डी एक्स बराबर में देखो लॉग x, ये पूरा x, अब जरा समझो इस फंडे को समझो, अरे अभी नहीं, ऐसे समझो यार, जो घात में है वो लॉग में पहले आ जाता है, तो पहले कर दो टू, अभी ना करो यार, Avakalan ना करो, अभी तो सॉल्व कर रहे हैं, थोड़ा सा और सरल कर लेते हैं। लॉग वाई, देखो जो घात में है वो लॉग एक्स की पावर, जितनी भी घात m की पावर n, जो भी घात होती है वो आगे आ जाती है, तो इसको पहले ऐसे लिख लो यार सिंपल तरीके से, सही है ना। थ्री लॉग एक्स की पावर, एक्स पावर नहीं है यार, x plus four, four log x plus five, okay. चलो वन अपान वाई, अब कर रहे हैं Avakalan, one upon y d y बटे डी एक्स, इसमें यार अलग अलग मानने की जरूरत नहीं पड़ी है, ठीक है। टू लॉग एक्स का होता भैया वन अपान एक्स, हवा आई बहुत अच्छी, ठीक है। लॉग एक्स का होता वन अपान एक्स, तो वन अपान एक्स की जगह पर एक्स प्लस थ्री, ठीक है। और एक्स प्लस थ्री का दोबारा करोगे भैया, एक्स प्लस थ्री का दोबारा तो एक्स का वन हो जाएगा, तीन का जीरो, तो वन गुणे में लिखने से कोई फायदा नहीं है, चूतियापंथी है। आगे लिखो थ्री लॉग एक्स का वन अपान एक्स, इक्कीस ना समझ लेना, एक के गुणे में तीन के गुणे में एक, ठीक है। X plus four, log x का वन अपान एक्स, लेकिन एक्स प्लस फोर का दोबारा करोगे तो एक्स का वन हो जाएगा, फोर का जीरो, तो मतलब नहीं है यार लिखने से। इसी प्रकार four into one upon x plus five, कोई दिक्कत नहीं है, वाई को उधर कर दो, सो डी वाई बटे डी एक्स बराबर में वाई इधर आएगा, ठीक है। तो इसमें क्या बचेगा, टू के अपान में एक्स प्लस थ्री, थ्री के अपान में एक्स प्लस फोर, फोर के अपान में एक्स प्लस फाइव, ठीक है। y का वैल्यू ये रख दो, डी वाई बटे डी एक्स, वाई की जगह पर रख दो एक्स प्लस थ्री का होल स्क्वायर, एक्स प्लस फोर का होल क्यूब, और इंटू में एक्स प्लस फाइव की पावर फोर, इसके अंदर लिख दो two upon x plus three, three upon x plus four, four upon x plus five, ठीक है, इतना लिख दिया ऐसे। और हम तो भैया यहीं पर आंसर इसका छोड़ेंगे, आपकी मर्जी आप आगे छोड़ें। तो यहाँ पर भैया ले लो एलसीएम, शायद आंसर में इधर ऐसे कुछ दिया होगा, टेंशन नहीं लेना, झंझट में ना पड़ना यार, यहाँ पर क्वेश्चन पेपर में छोड़ के आना, कोई टेंशन नहीं है, कोई नंबर नहीं काटेगा। देखो x plus three, x plus four, x plus five, यहाँ पर एलसीएम ले लेंगे, यहाँ पर ये कैंसिल आउट होगा, ये दोनों यहाँ पर पूछेंगे, उनकी गुणा करेंगे, फिर ये कैलकुलेट करेंगे यार, फिर नीचे नीचे इसका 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 एक एक बार खत्म हो जाएगा, एक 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 इसमें एक बार बचेगा, एक घात दो बचेगी, इसमें तीन बचेगी, और ऊपर जो कैलकुलेशन करके आएगा वो बचेगा, पता नहीं क्या आएगा, ठीक है। तो वो बस वो आंसर हो जाएगा, नहीं करना यार हमको वो सब, ठीक है। बस यहीं पर हम लोग आंसर छोड़ते हैं, परफेक्ट आंसर, ओके। तो ये मेरा क्वेश्चन नंबर हो गया फाइव। हम बढ़ते हैं आगे की ओर, क्वेश्चन नंबर छः की ओर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर छः की ओर बढ़ेंगे और आगे चलेंगे, चलते रहिए चलते रहिए, वीर तुम बढ़े चलो, धीरे तुम बढ़े चलो। कहते हैं टाइम जरा, वीडियो कितना लंबा हो गया उसके अनुसार हम फिर बात करते हैं यार। माइक कहाँ फंस रही है, ठीक है, देख लेते हैं भैया, हो गया है, हो गया है, समय हो गया है। ठीक है, तो एक काम करते हैं, यहीं पर क्लास को ख़त्म करते हैं। वीडियो लंबा हो गया यार, तीस पैंतीस मिनट का, पैंतीस से ऊपर हो गया, तो इसलिए वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। आगे के क्वेश्चंस अगली वाली क्लास में हम लोग करने आएंगे ज़रूर, लेकिन आपसे रिक्वेस्ट है भैया, वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ ज़रूर, उनको लाइए इस चैनल पर, अच्छे से मैथ पढ़ोगे, मैं आपकी मैथ की तैयारी करवाऊंगा, आप सबकी, ठीक है, अच्छे से तैयारी करवाने वाला हूँ। Don't worry, paper के समय में मैं सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी लेकर के आऊँगा, सारी तरीके से आपकी अच्छे से तैयारी करवाने का प्रयास करूँगा, बस आप हमारा सपोर्ट करते रहिए। ठीक है, आज की क्लास में बस इतना ही, फिर मिलेंगे अगली क्लास में आगे के क्वेश्चंस के साथ में। तब तक के लिए बाय बाय, पढ़ाई करते रहिए।